अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज मेरी अम्मी बना रही हैं Veg Tahiri और उसी की रेसिपी हम शेयर करने वाले हैं। यहाँ पर कटा हुआ प्याज, स्लिट की हुई हरी मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट, नींबू का रस, धनिया पत्ती और टमाटर कटा हुआ रखा हुआ है। साथ में रखे हैं कटे हुए आलू। तो ये सब हैं इसके इंग्रेडिएंट। साथ में हाँ पानी जो बाद में जाएगा। इसके बाद कुछ खड़े मसाले अम्मी निकाल रही थी, जिसमें बेसिक जो है ज़ीरा, तेज़पत्ता, फूल चक्र चक्र फूल I don't know, दालचीनी, लौंग और काली मिर्च थी और वहाँ पे रखा हुआ था चावल। इसके बाद अम्मी ने क्या किया है, पहले तो सबसे पहले गार्निशिंग के लिए तला हुआ प्याज जो है एक बड़े से बर्तन में जिसमें Tahiri बनने वाली है उसमें तल के निकाल लिया था और उसके बाद उसी तेल में मम्मी ने बचा हुआ प्याज, स्लिट किए हुए हरी मिर्च और खड़े गरम मसाले डाल के अच्छी तरीके से उसको भून लिया है दो से पाँच मिनट के लिए। उसके बाद इसमें जो है अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के भूना है और उसके बाद ही साथ में टमाटर भी डाल दिए हैं। अब टमाटर के साथ ही इसमें जाने वाले हैं पाउडर मसाले, जैसे कि लाल मिर्च का पाउडर, जो कि क्वांटिटी में थोड़ा ज़्यादा आपको लग सकता है क्योंकि हमारे यहाँ तीखा ज़्यादा खाते हैं। तो लाल मिर्च का पाउडर है तीन चम्मच। इसके बाद दो चम्मच के करीब अम्मी ने इसमें धनिया का पाउडर डाला है और उसके बाद आधा टीस्पून के हिसाब से कुछ दो बार मम्मी ने डाला है इसमें हल्दी का पाउडर। तो इसके बाद अम्मी ने डाला था आधा टीस्पून से भी कम गरम मसाला और ये सब डालने के बाद इसको अच्छी तरह से हम भून लेंगे सारे मसालों को कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए। और मेनली हमारा मोटिव ये है कि यहाँ पे टमाटर अच्छे से गल जाएं, अच्छे से पक जाएं टमाटर। तो वो सब डालने के बाद, और हाँ इसमें मम्मी ने अंदाज़ के साथ नमक भी शामिल किया था। तो नमक जो कि है मेरी मम्मी प्रो हैं, सालों से खाना बना रही हैं, तो वो अंदाज़ से ही डालती हैं, आप अपने हिसाब से डालिए जैसा भी आपको मेजरमेंट लगता है। तो ये नमक वगैरह डालने के बाद यहाँ पे अच्छे से इसकी भुनाई हुई है। भूनने के बाद इसमें अम्मी ने जो गर्म पानी में एक बॉईल करके रखा हुआ था सोयाबीन, तो ये सोयाबीन शामिल किया है, साथ में आलू शामिल किए हैं और ये डालने के बाद अच्छे से भुनाई की है। इसके बाद इसमें चावल डाला है और चावल को धुले हुए चावलों को डालने के बाद अब इसमें मम्मी अंदाज से पानी शामिल कर रही हैं। और पानी डालने के बाद क्या करेंगे ना, इसको अच्छे से बॉयल दिलाना है हमें, मतलब दम पे रखने के पहले बेसिकली। लेकिन इसके पहले इसमें जाएगा एक और सीजनल इंग्रेडिएंट जो कि है मेथी की भाजी। जी हाँ, मेथी की भाजी भी साफ़ की हुई, धुली हुई रखी हुई थी, तो उसको अम्मी ने डाला है एंड में। और अब इसको जो है अच्छे से स्टर करके अम्मी पकने के लिए छोड़ देंगी। पकने मतलब जब तक कि इसका पानी पूरा नाइन्टी परसेंट के करीब सूख जाए। तो उतना होने के बाद जो है हमने इसको दम पे रखना है। जैसे कि अभी सब कुछ डाल के अम्मी ने मतलब इसको स्टर दे दिया था। और ये है अब जब कि सारा इसका पानी निकल चुका था, सूख चुका था, और अब इसको हमने दम पर रख दिया था। दम पे से दे निकालने के बाद, मतलब जब दम पे हो गया था प्रोसेस दम का, उसके बाद ये कुछ ऐसा सा दिख रहा था। और मैं कोशिश कर रही थी चेक करने की कि आलू गले हैं या नहीं।
तो क्योंकि एक हाथ से बनता नहीं है प्रॉपरली तो मैं आलू बड़ी मुश्किल से मैंने <laughs> चेक किया क्योंकि मेरे दूसरे हाथ में मोबाइल था। तो आलू गल चुके थे ऑलमोस्ट। तो अब इसके बाद हम एक एक इसको एक स्टर देने के बाद जो है, अब इसमें हम जो हमारा हमने प्याज, तला हुआ प्याज और धनिया रखी हुई थी गार्निशिंग के लिए तो वो बेसिकली हम इसमें गार्निश कर देंगे इसको उससे अच्छी तरह से पूरी स्प्रिंकल कर देंगे सब तरफ इसमें तला हुआ प्याज और हरा धनिया। और ऑलमोस्ट ये रेडी है। इसके बाद मैंने एंड में क्या किया था ना, क्योंकि मुझे लग रहा था कि डन है लगभग लगभग तो मैंने गैस बंद कर दिया था, इसको और नहीं पकाया था क्योंकि चावल ज़्यादा गलने का ख़तरा था उसमें मतलब ज़्यादा ही कुछ मैशी हो जाते rice इसके लिए। तो अब बस ये एंड में इसको गार्निश करने के बाद ये खूबसूरत सी, प्यारी सी, सुंदर सी Tahiri हमारी तैयार है खाने के लिए। तो आ, इसको करने के बाद मैंने इसको ढक दिया था और गैस जैसे मैंने बताया बंद कर दिया था। तो अब आप लोग भी आ जाइए खाने के लिए। बिस्मिल्लाह।